बता दें, महाराष्ट्र में सत्ता परिवर्तन के बाद आए दिन कुछ ना कुछ नया देखने को मिल रहा है। जब से एकनाथ शिंदे उद्धव के विधायकों को तोड़कर अपना अलग गुट बनाकर बीजेपी के समर्थन से मुख्यमंत्री बने हैं, तब से महाराष्ट्र में घमासान मचा हुआ है। आए दिन किसी न किसी वजह से उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे हमेशा आमने सामने रहते हैं। इस बीच भी महाराष्ट्र में एक नया विवाद पनपता हुआ दिखाई दे रहा है। दरअसल आपको बता दें, महाराष्ट्र विकास अघाड़ी एमवीए छत्रपति शिवाजी महाराज के अपमान के मामले को लेकर आर पार की लड़ाई के मूड में नजर आ रही है। एमवीए ने शिवाजी महाराज का अपमान करने के लिए एकनाथ शिंदे सरकार के खिलाफ 17 दिसंबर को मुंबई में बड़े पैमाने पर विरोध मार्च की घोषणा की है। साथ ही इस मार्च में महाराष्ट्र कर्नाटक सीमा विवाद का भी मुद्दा उठाया जाएगा। इसके अलावा एमवीए द्वारा महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को शिवाजी पर उनकी विवादास्पद टिप्पणी को लेकर पद से हटाने की भी मांग की जाएगी। एएनआई के अनुसार प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए उद्धव ठाकरे ने कहा कि 17 दिसंबर को हम वर्तमान राज्य सरकार के खिलाफ मुंबई में जीजा माता उद्यान से आजाद मैदान तक मार्च निकालेंगे और महाराष्ट्र के राज्यपाल को हटाने की मांग करेंगे। उन्होंने कहा कि मैं महाराष्ट्र से प्यार करने वाले सभी लोगों से अपील करता हूं कि वे राज्य का अपमान करने वालों के खिलाफ एकजुट हों। उद्धव ठाकरे ने महाराष्ट्र कर्नाटक सीमा मुद्दे पर भी राज्य सरकार की खिंचाई की। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उद्धव ठाकरे ने शिंदे सरकार पर खूब हमले किए। उद्धव ठाकरे ने कहा कि आज कर्नाटक हमारे क्षेत्रों और गांवों, यहां तक कि जाट सोलापुर पर भी अपना दावा ठोक रहा है। कल वो हमारे पंढरपुर विठोबा पर भी अपना दावा करेगा। उन्होंने सवाल के लहजे में कहा कि जैसे Gujrat_chunav से पहले हमारी कुछ योजनाएं गुजरात को दे दी गई, तो क्या कर्नाटक चुनाव से पहले हमारे गाँव कर्नाटक को दे दिए जाएंगे? वहीं विपक्षी दल के नेता अजीत पवार ने कहा कि देखिए, कर्नाटक के मुख्यमंत्री का बयान किस तरह है और राज्य में bhajpa की सरकार है। यहां bhajpa के कारण शिंदे मुख्यमंत्री बने हैं, वे मुद्दों पर कुछ नहीं बोल रहे हैं और हमारे नेताओं और महाराष्ट्र के आइकन का अपमान करने की कोशिश की जा रही है, इसलिए हमें आंदोलन करने की जरूरत पड़ रही है। मालूम हो कि महाराष्ट्र के राज्यपाल द्वारा छत्रपति शिवाजी महाराज को पुराने आइकन कहे जाने के बाद राज्य में विवाद छिड़ गया है। उनके विवादित बयान ने महाराष्ट्र के बड़े पैमाने पर हंगामा खड़ा कर दिया और मराठा संगठनों और विपक्षी नेताओं से समान रूप से इसकी निंदा की। अब देखना होगा कि एमवीए की सरकार के खिलाफ 17 दिसंबर को मुंबई में मार्च की घोषणा का इस विवाद को किस तरह ले जाती है।